आज सुनिये मन्नू भंडारी जी की इस्मृति में उनकी लिखी वी कहानी उचाई मन्नू भंडारी हिंदी साहित्य जगत की एक महान लेखिका कहानीकार वा पन्यासकार मानी जाती है प्रस्तुत्य कहानी मेरी जबानी मैं हूँ सीमा से हूँ दोनों में से शायद कोई भी नहीं सोया था हाँ उनके बीच का प्यार और अपनत सो गया था सो ही नहीं गया था शायद मर गया था एक ही पलंग पर दोनों के शरीर पास पास लिटे थे पर मन के बीच एक अनन्त दूरी आ गई थी शिवानी के मन में कहीं बहुत कहरे एक टीस अवश्य थी पर उपर की उस जड़ता को क्या करे जो उस टीस का पुरी तरह एसास भी नहीं होने देती थी जिसके नीचे अतीप, वर्तमान और भविश्य सभी कुछ इस प्रकार मिल जुल गए थे कि वो तीनों को अलग-अलग करके देखी नहीं पाती आठ वर्ष के सुखत विवाहित जीवन की मदूर घडियां, किसी भी क्षण तूट जाने वाला वर्तमान का ये तनाव और अनिश्यत भविश्य का अंधकार उसे न कहीं से पुलकित कर रहा था, ना खिन ना भैबीत हाँ, कल सारे दिन उसने ये प्रतीक्षा अवश्य की थी कि शिशिर उससे कुछ बोलेगा, उससे डाटे भटकारेगा, सफाई मांगेगा या अपने इस तरह एका एक चले आने पर पशाताप करता हुआ समझोता कर लेगा बीज गंटे की रेल यात्रा में उसने आपस में होने वाली बातों की अनेका ने कल्पनाएं की थी, पर इस जटिल गाट को न खुल पा सकने वाली ये चंद अपचारिक बातें ये अस्सह तनाव तो अप्रत्याशे थी थी था और जब रात आई तो शिवानी को लगा कि शायद इस रात के खामोश सन्नाटे में ऐसा कुछ होगा जिसकी वो सारे दिन से प्रतिक्षा करती आई है बिना एक शब्द भी बोले किवल देह की निकटता और इसपर्श ये शब्द दोनों को कहीं इतना पास ले आएंगे कि सारे तनाव धीले हो जाएंगे और मन का सारा मैल आस्वों में बह जाएगा पर वैसा भी कुछ नहीं हुआ पास लेटे शिशिर के शरीर की हर हरकत ने पहले उसके मन में आशा जगाई और फिर शोब और जैसे जैसे समय बीटता गया शिवानी के मन की सारी कोमलता कठोरता और जड़ता में बदलती चली गई और उसे लगने लगा जैसे वो कुछ भी महसूस करने में असमर्थ हो उठी है बिस्तर पर लिटे रहना जब अस्य हो गया तो वो उठी कंदे पर शौल और पैरों में चपल डाल कर बाहर निकल लेई बीटते नवंबर के कोहरे का दुदलका चारों और चाया हुआ था बड़ा सा बगीचा चारों और लंबे व्रक् पर लगा नहीं पाई हां पूर की ओर कोहरे को चीर कर सफेदी की हलकी सी आभा जरूर जलक पार रही थी उसने शौल को अच्छी तरह से अपने चारों और लपीटा और चार सीरियां उतर कर लाल बजरी की सड़क पर आ गई अंधिरी सड़क पर पेड़ों की खामोश उदा पर उसी की जगत पर बैठ गई हवा की ठंड़क और नमी से दीरे दीरे उसकी जड़ता गलने लगी और सबसे पहले उसके मन में आया वो यहां आई क्यों पंद्रे दिन पहले शिशिर बिना कुछ बोले सुने यहां चला आया था उस दिर उसका मन हुआ था कि दोनों बाहों से पकड़ कर शिशिर को रोक ले पर कहीं से वो इतनी अवश हो उठी थी कि उससे हिला तक न गया जाने का प्रसंग जाने का ढंग जैसे सब चीक चीक कर उसे बता रहे थे कि शिशिर केवल उसके घर से ही नहीं उसके जीवन से भी जा रहा है पर वो थी कि ना इससे समझ पाई ना स्वितार कर पाई मिलकर बिताय हुए सुख दुख के आठ साल क्या इस तरह जुटलाए जा सकते हैं और फिर जो कुछ गया वो क्या इतनी बड़ी बात थी जिसके लिए संबंध तूट जाए कितना गहरा था उनका ये संबंध और कितनी गहरी आस्था थी उस संबंध के प्रती उस आस्था नहीं तो उससे बिना किसी दोईधा संकोच के वो सब करवा लिया था जो किसी भी नारी के लिए असंबव है शिशिर के जानने के बात के पंद्रह दिन कितने अनमने और उदास बीते थे पर ये तो कभी लगाना था कि वो आएगा नहीं ये आशंका मन में आती और निकल जाती दो क्षण को भी तो जम नहीं पाती थी यो तो दोनों में कितनी बार लड़ाई होती थी कई दिन तक बोलचाल बंद रहती थी पर जिस दिन समझाता होता था वो दोनों कहीं और ज्यादा पास आ जाते हर बार जगड़ा उनने निकट से निकटतर ही लाया था और इसी लिए जिस दिन उसे शिशिर का पत्र मिला था कि 25 तारिक की गाड़ी पकड़ कर 26 को राजगिरी पहुँचो मैं इस्टेशन पर परणाम भी भिन ही होगा 26 को जब वो दो डिब्बों के ट्रॉम नमा गाड़ी से राजगिरी स्टेशन पर उतरी तो शिशिर खड़ा था देखकर ये जरूर लगा था कि 15 दिन में जैसे शिशिर कहीं से बहुत बदल गया है इतना कि पहचानने में भी तकलीफ सी हुई थी कहीं दूर से भुच्पुरी गीत के एक कड़ी हवा के लहरियों पे थिरक्ती हुई आई और मन के तारों को जंजना गई शिवानी की इच्छा हुई कि पास बैठ कर कोई बहुती दर्दनाग गीत उसे सुनाए पता नहीं कौन दूरी दूर से गाता हुआ चला गया वो आज ही वापस लौट जाएगी जो कुछ हुआ है उसे स्विकार कर लेने में ही सार है निश्चे उसने कर लिया पर अपने निश्चे के परिणाम की अपने भविश्य की कोई भी तस्वीर उसके मन में नहीं उभरती थी शायद अभी भी मन की आस्था ने कल्पना को जगर कर निश्चेष्ट बना रखा था एक ठंडी निश्वास के साथ उसकी आँखें चल चला आए अत्तुल इस बात को जानेगा तो कितना दुखी होगा अपने को कितना कोसेगा और साथ ही एक बड़ी अजीब सी बात उसके मन में आई मान लो भावा वेश में आकरो कह दे मेरे कारण मेरी जरासी खुशी के कारण तुमने अपने को बरबात कर लिया शीनू अब मुझे बनाने का अफसर और अनुमति भी दो पास की जाड़ियों के पत्ते को हलके से सरसाराता कपकाता शीतल हवा का एक जोका निकल शिवानी ने सिर्ध ढग लिया उसे कानों पर बड़ी सर्दी लग रही थी आंखों की तराईयां घनियों उठी और पलकों के कगारों के बीच आसू उमढ उमढ कर पाने लगे और वे ख्षण पानी चारों और पानी उमढता गुमढता लहराता समुद्र प्रिटी रेत में खेल रहा था और वो बड़े अनमने भाव से समुद्र के वक्ष स्थल पर उठती गिरती लहरों को देख रही थी उसका मन बेहद उदास था शिशर हमेशा की तरह प्रोगाम बिगारता है व्यर्थी वो अकेली चली आई उसे शिशर के साथी रहना चाहिए था उसके साथी हो गया और समुद्र का पानी अंधेरा गुल जाने के कारण काला हो गया तो प्रिटी का हाथ पकड़ करो लौट पड़ी अचानक अपना नाम सुन करो चौकी और जब मुड़कर देखा तो सामने खड़े व्यक्ति वो पहचानने में उसे दो मिनट लग गय थे पर जब पह आने लगी तो लगा कि अभी भी बात नहीं करूंगा तो फिर तुमारा पता पाना भी मुश्किल हो जाएगा ठैरी कहां हूँ अंधकार में तीनों धीरे धीरे चलते जा रहे थे पुरी होटल में तुम कहां ठैरे हो राम कृष्ण मिशन वालों का एक मठ है उसी में रहने की व्यवस्था कर ली है बच्चे को लेकर अकेली आई हो हां और वो सोचने लगी क्या प्रिटी की शकल उससे इतनी ज़्यादा मिलती है कि उसे उसका बच्चा ही मना जाएगा और होटल आया उसके पहले ही दोनों को लगा कि अब बात करने के लिए कुछ रहनी गया है शि मजी नहीं पा रही थी कि क्या बात करें उसके दिमाग में कोई भी पुरानी बात तो नहीं उभर रही थी होटल आ गया तो एक शन को ठिट की फिर बोली चलो कुछ देर बैट कर जाना पर स्वर की उदासी से इस पश्ठी था कि ये केवल शब्द भर ही है इनमें ठहरने का कोई आग रह नहीं अतुल भी समझ गया नहीं ठैर तो नहीं सकूंगा आप अकेले ही है ना पता नहीं क्या जानने के लिए शिवानी ने पूछा हाँ तो कल सबेर चाय पीने इधर ही आईए और फिर उसे खुदी बड़ा विचित्र लगा अगर वो अकेला नहीं होता तो क पहले दिन की उदासी और आपचारिकता समाप्त हो चुकी थी सारे दिन दोनों साथ रहे तीसरे दिन भी शिवानी नहीं गई और अतुल उसके हुटल में ही रहा ग्यारे साल के अनभवों को दोनों ने एक बार फिर से दुरा दिया और हस्ती हुई शिवानी बोली कहते हैं दुनिया बहुत बड़ी है पर देखती हूँ दुनिया है काफी छोटी देखो ना खूम पिर कर हम लोग आखिर मिल ही गए हाँ मिल तो गए और अतुल हसा पर उसकी हसी में कहीं दर्द था मानों कह रहा हो जब सब कुछ समाप्त होई ही गया तब मिलना ना मिलना बराबर ह एक शण को शिवानी की आखें उसके चीहरे पर इस्तिरो कर जम गई क्या अतुल के मन में कहीं कुछ दुख है सुनो तुम मेरे साथ कलकत्ता चलो शिशिर तुमसे मिलकर बहुत प्रसंद होंगे नाम से तो वे तुमें जानते ही हैं शादी के बाद ही मैंने उन्हें सब कु है बला प्रटी के बाल बनाते बनाते ही शिवानी ने कहा शिशर के प्रति तुमारी इस अरुची का कारण जान सकती हूं जिस व्यक्ति को मैं जानता नहीं उसमें रुची-अरुची का प्रशनी नहीं उठता इर्शया तो नहीं है एक हाथ में कंगा और दूसरे में प्रतने करते हुए पूछा ऐसे गूर गूर कर क्या देख रही हो हो भी तो कोई असवाभविक नहीं अतुल हसा अतुल की हसी कितनी बदल गई है और शिवानी के सामने ग्यारा साल पहले के अतुल के हसते हुए अनेक चेहरे उभराए जो व्यक्ति स्वेच्छा से अपनी वस नहीं की अधिकार अनाधिकार की अपनी सीमाएं भी मैं जानता हूँ शीनू तुम्हें बतानी नहींगी अतुल कलकत्ता नहीं गया पर जब शिवानी कलकत्ता के लिए रवाना हुई तो उसने वायदा किया कि जुलाई में जब वो प्रिटी को उसके स्कूल छोड़ने के जाएगी तो एक दिन के लिए अवश्य इलाबाद रुकेगी ट्रेन चल पड़ी तो शिवानी इस आकस्मिक मुलाकात के सयोग पर ही सोच रही थी अतुल के एकाकी जीवन के प्रति उसके मन में हलके से दर्द का एसास भी था और संतोश का भी पर वैसा तो कुछ भी नहीं जा चुकी है इसे वो खूब अच्ची तरह समझती थी लो तुमारे मित्र सहब का पत्र भी आ गया हलके पीले रंग का लिफाफा पकड़ाते हुए शिश्र ने मजाग किया था शिवानी को लगा चेहरे पर लिप्टी हसी स्वर के बिखराओ को छिपा नहीं सकी वो एक लुकी गौर से शिश्र के चेहरे को देखा तो बड़ा नामालूम सा आगहात उसके मन पर लगा फिर भी उसने बड़े सहे स्वाभाविक धंग से पत्र लेकर पढ़ा और वापस लिफाफे में डाल दिया पती के मन में उठी हलके से संशय की कोर को मिटाने के लिए उसने एक बार भी ये नहीं कहा कि लो पढ़कर देख लो कि क्या लिखा है संधे उठे ही क्यों और यदि अकारण ही संधे उठता है तो फिर ऐसे शंकालवी व्यक्ति को थोड़ा सा कष्ट सहना ही चाहिए पर उस दिन जो संधे का बीज उगा उसने शिवानी से कहीं कुछ गलत क करवा ही दिया इस बात का अन्भव उससे कुछ 15 दिन पहले हुआ फिर भी जरा से ठंडे दिमाग से सोचो तो सारी बात कितनी तुच्छ है और फिर शिशिर के लिए जिसने नयतिकता प्रेम विवा सेक्स सबको नापने के लिए अपने अलग-अलग गज बना रखे थे एक पता नहीं लगा उसने शिशिर की ओर देखा बीतर चलो आवाज की सर्दी से भी ज़्यादा सर्द शिशिर का स्वर था शिवानी कुछ बोली नहीं चुपचाप शिशिर के पीछे हो ली बिना नहाई नाश्ता करके चलते हैं पहले पहार चड़ेंगे फिर उतर कर वहीं ग सामने के पहाड के और संकेत करते हुए शिशिर ने बताया तो शिवानी ने गर्दन उची करके और पलकों को कपाल पर चड़ाते हुए उसकी उचाई को नापने का प्रैत्नी किया पहले इसी पर चड़ेंगे जैनियों का तो ये तीरत स्थान है उपर जैन मंदिर भी है च जाना कि उसका रास्ता भी चारों और के जाड जंकार से काफी बीहर सा ही था फिर भी वहां चड़ाई चड़ना एकदम सीधी थी वहां पत्थर डाल डाल कर चड़ने के लिए सीध्यासी बना रखी थी शिशिर ने पगडंडी पर दो कदम रखे ही थे कि शिवानी ने कहा पगडंडी से क्या चड़ना यहां से तो सभी चड़ते हैं चड़ना ही है तो उस जंगली रास्ते से चड़ो और वो जहां की तहां खड़ी रही कहा भी उसने ऐसे ही था मानो बस कही दिया हो कोई सुने न सुने शिशिर के पैर थम गए पीछे घूमा और धीरे से बोला प चपल उसने हाथ में ले ली थी और हाथ टेकती हुई जाडियों से अपने को बचाती बचाती वो चड़ रही थी और उसे कभी मसूदी की याद आ रही थी जहां कैंटी फॉल पर चड़ते समय दोनों हाथ पकड़ कर चड़ रहे थे तो कभी वो दिन याद आ रहा था जब च बिना तनिक्स भी सहमे या स्वर को कपाए सहज भाव से कहा था सचना होता तो लिखता ही क्यों और इसके बाद वो तयार हो गई थी कि शिशिर घर में तूफान मचा देगा चीजें उठा उठा कर फेकेगा अपने और उसके बाल नोचेगा बीची हुई मुठियों को हवा में उचाल उचाल कर चीखेगा चिलाएगा पर वैसा कुछ भी नहीं हुआ था वो चुपचाप अंदर गया था और दो घंटे बाद उठकर उसमें सूटकेस में अपने कप्रे रखे और बिना एक शब्द भी बोले घर से निकल लिया था मौन भाव से शिवानी सब कुछ रही थी बड़ी जोर से उसका मन हो रहा था कि दोनों बाहों से पकड़ कर उसे बिठा दे और सारी बात समझा दे पर बात गले में ही अटक कर रह गई जब सीडिया उतरा तब भी रोक नहीं पाई जाने कैसी विवश्ता से जकड़ी बैठी रही शिशिर का ये सुलकता कर दिया उसके बाद वे उदास अनमने 15 दिन भी एक एक करके उसकी आँकों से गुजर गए इन दोनों उसने अतुल को एक भी पत्र नहीं लिखा कुछ भी करने को तो मन नहीं होता था कहीं से वो बड़ी निर्जीव और पंग होटी थी उपर पहुँचे तो रास्ते का ज जंकार समाप्त हो चुका था और चौड़ी समतल भूमी थी जिसके बीश में मंदिर बना हुआ था मंदिर इस समय बंद था पर जालीदार दर्वाजों में से भगवान की संगमर्मर की मूर्ति दिखाई दे रही थी और चंदन केसर और अगर की मिली-जुली सुरवी हवा क के साथ ही साथ चारो और लहरा रही थी पता नहीं वहां क्या था कि एक बार सब कुछ भूल कर उसका मन उसमें बंद कर रह गया सारा शहर वहां से दिखाई दे रहा था दूप में चमकता हुआ शहर यो शहर के नाम पर वहां कुछ भी नहीं है फिर भी पता नहीं ऐसा क्या सांस उसकी फूल रही थी और पैरों में दर्द हो रहा था फिर भी चड़ते समय मन में एक बोज का एसास हो रहा था वो यहां आकर जैसे समाप्त हो गया उसने बिना देखे जान लिया कि शिशिर भी उसके पास आकर बैठ किया है दूप में पड़ती उसकी प्रतिच्चाया के समानांतर ही एक चाया और लेट गई थी शिवानी आठ साल बाद उसने पहली बार शिशिर के मुझ से अपना पूरा नाम सुना उसकी द्रश्टे शिशिर के चेरे पर इस्थिर हो गई बड़े विवश्ट से भाव से उसने दोनों हातों को मसलते हुए कहा मेरी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है कि आखिर बात कहां से शुरू करूँ सच ही तो है जो बात समाप्त ही हो गई हो उसे कोई भला शुरू भी तो कहां से करे शिवानी उसी तरह अपलक नेत्रों से उसकी उर देखती रही मानों विश्वास करने का प्रेत्न कर रही हो कि क्या बात सचमुची समाप्त हो गई देखो उस दिन आवेश में बिना कुछ कहे में चला आया और पिछले पंद्रे दिन से मैं यहां एक तरह से अपने से ही लड़ रहा हूँ कई तरह से अपने को समझाने का प्रेत्न किया पर हर बार यही लगा कि बात जैसे बहुत बहुत आगे पहुँच चुकी है विच्छे लोटने की तो अप कोई रहा ही नहीं बची इसी बात पर आश्चर होता है कि अपनी छोटी से छोटी बात को भी यह निर्दन दभाव से मुझसे कह देने को आतुर तुम इतनी आगे बढ़ गई और मैं जान भी नहीं पाया एका एक ही शिशे का स्वर भीग गया दोरी चोट तुमने मुझ पर की एक और बेवफाई और दूसरी और धोखा चल तुम विश्वास कर सकते हो कि मैं तुमारे साथ धोखा कर सकती हूँ तुमें चल सकती हूँ बीच में बात काट कर शिवानी ने पूछा उसकी आखों की कोर नम हो उठी थी किस आधार पर विश्वास करूँ कौन सा कारण है जो विश्वास ना करूँ तुम अपना शरीर तक एक पुरुष को दे आई और कैसे इतनी बड़ी बात को पचा कर बड़ी स्वाभाविक धंग से चल पनी आवेश में शिशिर की मुठियां भिज गई पर स्वर उसका बेहद निर्जीव था शब्द जैसे उसे गले से निकल नहीं रहे थे शरीर देने के बाद औरत के लिए अस्वाभाविक हो जाना क्या अनिवारी ही है और छिपाने के पीछे भी तुमें धोका देने या चलने का उद्देशे कता ही नहीं था सिर्फ इसलिए छिपाया था कि तुम से सहाने जाता तुम बहुत कष्ट पाते अतुल के पत्रों से ही तुम कई कचोट का अन्यो करते थे पर मुझे कश्ट हो या जिसे मैं सहन नहीं कर पाऊँ ऐसा काम ही तुमने क्यों किया क्यों किया तुमने ऐसा काम ऊपर हवा जादा ठंडी थी चढ़ाई की कारण जो पसीना शेरे पर चमक आया था वो सूख गया था और शरीर की गर्मी भी हवा की ठंड़क के साथ बैग गई थी शौल को अपने चारो अच्छी तरह से लपेटते हुए शिवानी ने धीरे से कहा जैसी इस्थित थी उसमें लगा कि यदि वो नहीं करूँगी तो मुझे बहुत कष्ट होगा अपना दायत तो पूरा ना कर पाने के कारण शैद मैं अपने को कभी शमानी कर पाऊंगी विश्वास करो शिशिर जो कुछ भी किया तुम्हें कष्ट देने के लिए नहीं अपने को कष्ट से बचाने के लिए किया और तुम्हें कष्ट ना हो इसी लिए तुम्हें कुछ बताया नहीं विश्वास घात की बात तो मेरे मन में भी नहीं थी अपनी हर बात को बड़े कौशा से जस्टिफाई करने से ही कोई गलत बात सहीं नहीं हो जाती शिवानी फिर आरी की तरह फसी हुई दोनों हातों की अंगलियों को जटके से अलग करके सारी बात को समाप्त करने के अंदाज में उसने कहा कश्ट से बचाया इसके लिए शुक्र गुजार हूँ और सोचता हूँ इस पर अधिक भहस न करके तुमें भी अधिक कश्ट न दूँ इसलिए हमेशा के लिए अपने से मुक्त ही कर दूँ यो ये बात मैं तुम्हें लिक्तर भी बतला सकता था पर जाने क्यों लगा कि जिस तरह विभा के लिए दोनों की उपस्थित अन्यवारे है वैसे ही विच्छेत के समय भी दोनों को ही उपस्थित रहना चाहिए आसों को आखों में पीने का भरसक प्रत्न करते हुए उसने सीधी नजरों से देखा शायद वो अपनी बात की प्रत्रफिया उसके चेहरे पर देखना चाहता था पर पानी की हल्की सी परत के पार दीखते शिवानी के नक्ष बहुत दुन्दले हो उठे थे शिशिल के कान एक मर्म विदारक सिस्की को सुनने के लिए और उसकी बाहें शिवानी की निरजीव देखो संभालने के लिए अधीर सी हो रही थी पर वैसा कुछ भी तो नहीं हुआ ना शिवानी रूई ना कटे पेड की तरह उसकी बाहों में ही आगिरी उसने बिना पलक उठाए के विल इतना ही कह दिया यति हमारे संभनों का आधार इतना चिछला है इतना कमजोर है कि एक हलके से जटके को भी नहीं सभाल सकता तो सचमुच उसे तूठी जाना चाहिए अपना ऐसा निर्जीव और भाव विहीन स्वर उसके अपने लिए भी अपरचित था उसने आखें उठाई परचिशिच के ओर नहीं देखा बस योही निरुदेश यसी आसमान के ओर देखने लगी आसमान में सफेद पक्षियों का एक जुन्ड बंदन वार्सा बनाता दूप में अपने पंखों को जिल मिलाता उन दोनों के सिर के उपर से उड़ गया संबंदों की बात तुम ना करो तुमें तो कोई हक नहीं है तुम तुम जैसी ओरत क्या समझेगी इस संबंद की पवित्रता को शिशिर के मन का सारा जहर उसकी सारी कटुता उसके स्वद में छलकी पड़ रही थी उसका मन हो रहा था कि दोनों हातों से दबोच कर शिवानी को जगजोड डाले इतना कि वो चीक करके उठे शिशिर मुझसे गलती हो गई मुझे माफ कर दो तुमारे बिना मैं नहीं रह सकती रह भी नहीं सकूंगी और वो अपना सारा आवेश हतेलियों को मसल मसल कर निकालने लगा शाय तुम ठीकी कहते हो क्योंकि अब तो सच्मुची मुझे सम्मंद में कोई पवित्रता नजर नहीं आती मैं तो सोचती थी ये सम्मंद इतना ज़्यादा पवित्र है कि सारे संसार की अपवित्रता भी इसमें आकर पवित्र हो जाती है पर जरा से इस पर्ष से यदी बक्वास बंद करो शिशिर एक तरह से चीक सा पड़ा और फिर दोनों एकाएक ही चुप हो गए अजीब सा था उस अनाटा भी पत्राई सी नजरों से शिवानी ने देखा कि उसकी चाया के पास की चाया हलके से कापी और फिर दीरे दीरे सरक कर दूर होने लगी वो अपलक नेत्रों से दूर होती उस चाया करती को ही देखती रही तब ही सूरज आसमान में फैले एक दूदिया रेशमी बादल के टुकड़े की ओट में हो गया और वो चाया बहत धूमिलों उठी शिवानी ने उधर से नजरे हटा ली दूप के अभाओं में हवा और भी ठंडी लगने लगी उसने हवा में फरफराते अपने पल्ले को पकर कर सिढख लिया और फिर अच्छी तरह से गर्दन के चारों और लपेट लिया जिससे कानों में सर्दी नहीं लगे बादनों की परत शायद कुछ घनियों उठी थी इसलिए सामने का सारा द्रश्य दूर दूर तक फैले मैदान और उनकी सीमा निर्धारित करते पहाड़ सबी बड़े दुंदले हो उठे पहली बार शिवानी की आँखों में आसू भराए और ये सारी दुंदली और इसपश्ट आकरतियां भी मातर धब्य भर रह गई जो रह रहकर काप जाती थी उसने गुटनों में अपना मूँ चिपा लिया उसे अतुल के साथ बिताए दो दिन याद आए वे द्रश वे बाते हैं वे स्पर्श अपने वाइदे के अनुसार प्रिटी को लेकर वो सवेरे इलाबाद उतरी थी अतुल के स्वागत और खातिर से वो कहीं भीतर तक भीग उठी थी अतुल दो पहर तक बस केवल प्रिटी के साथ खेलता रहा था उसके लिए उसने धेर से खिलोने लाकर रखे थे और जब खाकर प्रिटी सो गया था तो पहली बार दोनों ने आमने सामने बैठ कर बाते की थी शिवानी सविरे से ही अतुल के सजे सजाए घर को बच्चे के प्रत उसके प्यार को देख रही थी और सोच रही थी उस अभाव की बात जो वह उसके जीवन में भरकर चली गई है पर वो तो उसके लिए उत्तरदाई नहीं है फिर भी जाने क्यों लग रहा था कि इस सब के बीच कहीं वो है शायद इस तरह का प्रशन पूछने का अधिकार तो मैं खोच चुकी हूँ फिर भी पूछ रही हूं अतुल कि तुमने शादी क्यों नहीं की अतुल मुस्कुराया था जाने कैसा दर्द भरा व्यंग लिप्टा था उस मुस्कुराहट में कि शिवानी बस देखती ही रह गई पता नहीं क्यों शादी की कोई इच्छा ही मन में नहीं जाकती लगता है जीवन का यही पैटर्ण बन गया है बड़ी हतास सिस्वर में अतुल ने कहा था और शिवानी कुछ देर तक समझ नहीं पाई थी कि अब क्या कहे फिर बोली जो पैटर्ण है उसमें तो देखती हूँ विवा की बहुत जादा गुंजाईश है कॉलेज का अच्छा जॉब है सजा सजाया घर है निश्चित जीवन है अब कौन सी बाधा है ग्यारा साल पहले का वो अनिश्चित राजनीतिक जीवन भी अब तो पूरी तरह छूट गया है फिर अतुल ने कुरसी की पीट पर सिर को जुला लिया और आखे भीज ली दोक्षन चुप रहने के बाद वो बोला मैं खुद नहीं जानता क्या बात है पर शादी के लिए मन में कोई उत्साह नहीं रह पाता ऐसा नहीं कि तुमारे बाद मेरे जीवन में कोई आया नहीं दो लड़कियां आईं और बहुत निकट आईं पर तुमसे कटकर मैं शायद कहीं से इतना जादा तूट चुका हूँ कि मन में किसी बात के लिए कोई उत्साह नहीं पाता कहीं से मैं बहुत जड़ हो गया हूँ I am completely dead शीनू completely dead किसी लड़की को देने के लिए मेरे पास कुछ भी तो नहीं है मरे हुए प्यार की लाश को मैं ढो रहा हूँ और उसे ढोते ढोते मैं खुद लाश हो गया हूँ स्वर भीगा, कापा और फिर बिखर गया शिवानी की आँखों में दो बून आसु चूपड़े थे उसके बाद रात को गारी में बैठने तक दोनों में कोई बात नहीं होई थी और जब गाड़ी चल पड़ी, अतुल पीछे चूट गया तो वो तकीये में मूझ छिपा कर देर तक आसु बाती रही किस बात पर उसे रोना आ रहा था, वो खुद नहीं समझ पा रही थी तीसरे दिन रात को बिना किसी प्रकार की सूचना दिये वो अपनी अटैची हाथ में लिए अतुल के क्वार्टर पर जा पहुँची थी विस्मित पुलकित सा अतुल उसे देखता ही रह गया था तुम? तुम कैसे? तुम तो तीन-चार दिन प्रेटी के साथ रहने वाली थी ना? नहीं रुकी, अटैची को एक और रखकर कुर्सी पर बैठते हुए उसने जवाब दिया था पर तुम? खुली हुई किताब को उल्टी रखकर कुर्सी को शिवानी के रखमाते हुए अतुल बोला बिना सूचना दिये कैसे आ गई? क्यों आ गई? यही ना? अतुल की कुछ भी समझ में नहीं आया कि वो क्या कहे? नहा लूँ तब बात करूँगी और वो उट पड़ी ऐसे मशीनी धंकी द्रड़ता से वो बाते कर रही थी कि उसे ही स्वयम अपना व्यवार बड़ा अपरचित और पराया लग रहा था वो नहाने गई तो उसने नल को पूरा खोल दिया उसे लग रहा था जैसे पानी के साथ उसका शरीर से केवल सफर की धूली नहीं चड़ रही है और भी बहुत कुछ पुछता बहता चला जा रहा है बड़ी देर तक वो पानी के नीचे खड़ी रही मानो कुछ था जिसे वो पूरी तरह धोकर बहा देना चाहती थी ना कर पीट पर गीले बाल फैलाए आई तो देखा अतुल जो कातियों बैठा था सिग्रेट के धुए की हल्की सी परत से उसका चेरा कुछ अइसपस्ट सा दिखाई दे रहा था शिवानी ने ट्यूब लाइट का स्विच बंद कर दिया तो कमरे का दूदिया प्रकाश अंधेरे में टूप किया केवल टेबल लेम्ब के बिखरते प्रकाश में सिम्ती चीजें ही चमकती रह गई मुझे रोश्नी जराबी अच्छी ने लगती और शिवानी अतुल की कुर्सी के पास आकर खड़ी हो गई खाना ट्रेन में ही खा लिया और वो कुर्सी के हत्ते पर ही बैठ गई अतुल अतुल चुप सब इस नाता शिवानी के शरीर की ताजगी भरते बालों का गीलापन और बिनाका पाउडर की गंद फिर भी अतुल चुपी रहा शिवानी दीरे दीरे उसके बालों में अपनी उमलिया फेरने लगी तुम जानती हो शिनू तुम क्या कर रही हो ये सब मैं तुमें कभी नहीं करने दूँगा कभी नहीं मेरे लिए तुम अपना सारा संसार मिटा कर रख दो तुमारी इतनी अनुकंपा मुझसे सही नहीं जाएगी स्वर कहीं दूर घाटियों की गूंच की तरह आ रहा था शिवानी अतुल के चेरे को देख रही थी पर अतुल ने अपनी आखे बंद कर ली थी और बाकी उचेरा उसका इतना जड़ इतना निर्विकार था कि शिवानी काप गई सिग्रेट के धुएं की एक पतली सी लकीर दोनों के बीच में खिची हुई थी बस अनुकंपा की बात न कहो अतुल इसे और चाहे जो नाम दे लो तुम ऐसे अकिंचन नहीं कि तुपर अनकंपा करूँ और अपना सब कुछ मिटा कर देने की उधारता भी मुझ में नहीं है मेरा कुछ भी मिटने वाला नहीं है इसी लिए दे रही हूँ कहने के साथी उसे शिशिर का ख्याल आया पर उसे जबरन एको ठेल कर उसने अतुल के हूटों पर अपने कापते हुए हूट रख दिये उंगलियों में दबियू सिग्रेट की पकड़ इतनी कस गई कि वो कसमसा कर तूट गई मैं जानता हूँ तुमारे पती बहुत उदार है, महान है, बड़े अनकन्वेंशनल भी है पर बार बार उनकी उदारता की बात कहकर क्यों नहक ही मुझे छोटेपन का एसास करा रही हो पागल, हलके से शिवानी हसी थी, आदनी छोटा अपने मन के छोटेपन से होता है, दूसरे का बड़पन किसी को छोटा ने बनाता, बना भी नहीं सकता, मेरे लिए जैसे शिशर वैसे ही तू हूँ और उसने फिर हलके से अतुल के होटों को छू दिया इस बार सिग्रेट का टुकड़ा जमीन पर पड़ा था, और उसकी बाहों में शिवानी की सारी देही कसमसा रही थी, और फिर एका एक जटके से शिवानी को अपने से अलग करके अतुल ने उसे पूछा, शीनू तुम यहां क्यों आई तुम यहां, मैंने तो तुमें सिर् यह लिखा था कि प्रिटी को लेकर एक दिन के लिए आना, मैं तो सिर्फ प्रिटी से खेलना चाहता था, बहुत प्यारा बच्चा है, तुम यह अकेली चलिया आओगी, इसकी तो मैंने कल्पना भी नहीं की थी, इस सब के लिए मैं तयार भी नहीं था, यह सब मैं चाहता रहते हैं, जीवन में केवल भही होना चाहिए, ऐसा तो कोई नियम नहीं है, और तुमारे निमंतर पर ही तुमारे घर आना चाहिए, यह बात भी कभी मन में नहीं आई, इसलिए चलिया आई, मेरा आना इतना बुरा लग रहा है, तो मैं कली चली जाओंगी, बड़े सदे ह वे स्वर में शिवानी बोली, बुरा, शीनू, कभी-कभी अपने बारे में बड़ी उची और मीठी बाते सुनने के लिए मैं ऐसी बाते करते हैं, तुम शायद सोच रही हो कि मैं विबोर होकर कहूंगा, कि शीनू, तुम क्या आ गई, मेरे जीवन में बहार आ गई, मैं त इतना जरूर कहूंगा कि आकर तुमने उचित नहीं किया, कई हलके से आहत होकर भी शीनू हसी, उचित अनुचित का मेरा अपना भी विवेक है और मुझे उसके अनुसारी चलने दो, अपना विवेक तुम अपने चात्रों को बाटने तक ही सीमित रखोगे तो ज़्यादा प्रसिधी मिलेगी, अपने दिल पर हाथ रख कर पूछो, तुमने शिशिर के साथ अन्याय नहीं किया, ये उसके प्रतिछल नहीं है, आते समय जिस सहचता से तुम अपने ठेरने की बात बता कर आई थी, लोट कर भी उसी तरह बता सकोगी, यहाँ जो कुछ किया कैसा कोग और ये, अतुल ने दूसरी सिग्रेट निकाली, माचिस की जलती सीख ने एक शण के लिए प्रकाश के बड़े व्रत्य के बीच एक छोटा सा व्रत्य और बना दिया, और फिर दोनों के बीच में धुएं की हलकी सी परच्छा गई, लहरदार धुएं की, हर बात को बुद् उनको चलने का साहस इस जन्मे में मैं शायदी कभी जुटा पाऊं। बात को प्रमानित करने के लिए एक तर्क भी मैं नहीं जुटा सकती हूँ, वैसा कोई प्रयास भी नहीं करूंगी, फिल भी इतना जान लेना तुल, जो कुछ कह रही हूँ, वो जूट नहीं है, और उसका कंठ रुंद गया। मुलाकात होगी, और उचुप हो गया। थोड़ी देर बाद फिर वैसे ही कोई-कोई स्वर में बोला, और पुरी में मिला था, तब क्या ये सोचा था, कि इस मुलाकात का ये परिणाम होगा। अपने जीवन के अभाव और दुख ने उस दिन मन को कहीं बहुत बेधा था, पर तुम्हें सुखी प्रिसंद देखकर मैं अपने दुख को भूलने की कोशिश कर रहा था, तुम्हारे सुख से सुखी हो ये ठीक है, ये जीवन के लिए आदर्श हो सकता है, पर मैं यदि दुख से दुखी हूँ, तो ये गलत है, अनुचित है, क्यों, तुम्हें जीवन में अकेलापन नहीं लगता, तनहाई की घड़ियां जंदगी को बोजल नहीं बना देती, ये सुना सा घर और उससे भी अधिक सुना मन, तुम्हें कहीं से टीस्ता नहीं, सब कुछ होता है शीनु, सब कुछ होता है, पर उससे क्या, उससे मेरे प्यार की लाश ने तुम्हें जीती जागती लाश बना दिया है, मेरा प्यारी तुम्हें नया जीवन भी देगा, मेरे इस अधिकार को मुझसे कोई ने छीन सकता, शीनु, और उसने शिवानी का हाथ कसकर पकड़ लि बीश में काप काप कर बूचता रहा था, शीनु, शिवानी चौक पड़ी, उसने गुटनों में से सिर उठाया, पतानी कब से शिशर उसके पास आकर खड़ा हो गया था, उसने अपनी गीली पलकें उठाकर शिशर की और देखा, रूखे उरते केश, फीका मुर्जाया चे दीरे से उसके पास आकर पैट किया, धूप फिर निकल आई थी, चारों तरफ की चीजें फिर चमकने लगी थी, इस बार शिशर जब बोला तो उसका स्वर बहुत सधा हुआ था, उसमें ना कोई आकरोश था ना आवेश, एक बात पूछू शीनु, अगर मैं किसी दूसरी इस तरी से शारिरिक संबंद स्थापित करूँ, तो तुम बरदाश्ट कर लोगी, शीवानी ने अपनी बड़ी बड़ी पलकें शिशिर के मुक पर टिका दी, रात से लेकर अब तक कई बार रोने के कारण काजल की कोर धुल चुकी थी, और उसकी आखें बिना किनारे की सा इस मामले में बहुत संकीर नहीं हूँ, और पिर तुमारे प्रति, अपने आपसी संबंदों के प्रति आस्था भी इतनी कच्ची नहीं, जान सकता हूँ, तुमारी ऐसी कौन सी परस्तिती जिसने तुमें यो मजबूर कर दिया, उसने तुमें बिहोश कर दिया था, कुछ पिला दिया था, चबरदस्ती की थी, उस पर व्यर्त लांचन लगाने की आवशकता नहीं, जो कुछ कहना हो मुझसे को, मैं तुमारी ग्रणा, तुमारे आक्रोश, सभी कुछ सहने को तयार हूँ, बहुत दर्द है उसके लिए मन में, व्यंग बहुत पैना था, फिर भी शिवानी को कहीं से चीर नहीं पाया, तनिक भी विशलित हुए बिना उसने कहा, जर्द था, तभी तो वो सब कर पाई, जो एक नारी के लिए शायद असंभव ही होता है, यदि मैं जरासा देकर, किसी के जीवन में पूरूता ला सकती हूँ, उसके अभावों को भर सकती उसके सारे जीवन का रवैया बदल सकती हूँ, तो उसे देने में क्या हर्ज है, उसके प्रते दाईवत निभाने में तुम किसी और के प्रती, अपने दाईवतों को भुला रही हो, जो दे रही हो वो किसी और का है, ये बात क्या, ये मैंने इमानती, बड़ी दृता के उसकी भागी ना कोई हुआ है ना भविश में कोई हो सकेगा ये बात भी क्या मुझे कहकर जतलानी होगी और इस बार शिवानी की आखों से टप टप आसू टपक पड़े उसने उन्हें पोशने का कोई प्रत्न नहीं किया दोनों गालों पर आसू की लकीरें बन गई सच सच बताना तो तुम क्या कहना चाहती हो कि सिर्फ देने की भावना सही तुमने ये सब किया शायद डया के वशीभूत होकर भोगने या पाने की भावना उसमें कहीं नहीं थी और शिशिर उसे ऐसी तीखी नजरों से देखने लगा मानो वो उसके शरीर को भेद कर मन में छिपे रहसे को जान लेगा शायद जो कुछ हुआ उसका शिशर को दुख नहीं था पर पुरुष के इसपर्ष मातर से ही नारी अपवित्र हो जाती है ऐसी बात को प्रश्रे देने वाली संकीरता भी उसमें नहीं थी वो तो सिर्फ ये चाहता था कि जो कुछ हुआ शिवानी उसके लिए दुख करे अपराद भावना और आत्म गलान में डूब कर प्रैश्चित कर ले सच जाने का तुमारा इतना आग रहे तो सची बताऊंगी यो भी जूट मैं आज तक तुमसे कभी नहीं बोली हूँ शायद बोल भी नहीं सकती हूँ पर सहना तुमें होगा और शिवानी एक ख़ण को रुकी मानों सामने बैठे शिशिर की सामर्थ को तॉल रही हूँ फिर दीरे से बोली जानते हो देने पावने का हिसाब रखने की मेरी व्रत्य नहीं कितना दिया और कितना पाया ये मैं स्वयम नहीं जानती तो तुम्हें क्या बताऊं और दया की बात भी गलत है जो अकिंचन हो दbeyनिय हो दया उसके प्रत्य की जा सकती है पर अतुल में तो ऐसा कुछ भी नहीं धैर और सहन शक्ति के सारे बान तूट गए हो इस प्रकार हातों को जोर से जटक कर शिशर ने कहा जब सारी बाती इतनी साफ और स्पष्ट है तो व्यर्त की बहस से क्या अलाब फिर एका एक ही स्वर को मद्धिम बना कर बोला मैं अभी तक समझे था तुम मेरी हो केवल मेरी और मेरे सिवाए किसी की हो ही नहीं सकती हो लेकिन अब लगता है कि एक बड़ा खुबसूरत सा भ्रहम ही तो मैंने पाल रखा था उसका गला भरा आया अंतिम शब्त तो जैसे आसूं में भीकर काप गए थे भ्रहम क्यों ठीकी तो समझाता साथ रहें या ना रहें ये विश्वास तो मैं आज भी दिला सकती हूं कि शीनू तुमारी है और केवल तुमारी ही पती के रूप में मैं तो किसी की कल्पमा भी नहीं कर सकती हूं अतुल की भी नहीं तुमें लेकर मन का कोना कोना कुछ इस तरह भरा हुआ है कि उसमें और कोई कहां से आएगा भला सच बोलने का मेरा काम था मैंने बोल दिया सहना तो तुमें ही होगा अच्छा चीनू और एक आय की उसने शिवानी का हाथ पकड़ लिया उस समय क्या तुम्हें एक बार भी मेरा खयाल नहीं आया खयाल और इतनी देर बाद पहली बार मुस्कान की एक शीर सी आशा उसके फीके अधरों पर फैल गई तुम्हारे सिवाए और कोई बाती मन में नहीं थी शरीर पर चाहे वो चाया हुआ हो पर मन पर तुम किवल तुम चाय हुए थे शिवानी ने धीरे से अपना हाँ शिशिर के हाँ से छुडाया और शौल को उतार कर एक और रख दिया था दूप में कुछ तेजी आ गई थी और हावा में हलकी सी उश्मा तुम सच कह रही हो शीनो बिलकुल सच और शिशिर का मन हो रहा था कि शिवानी बार वार इसी बात को दोराती जाए जानते तो हो मैं तुम से जूट ने बोल पाऊंगी कोई बात छिपा भले ही जाओं पर जूट बोलना मेरे लिए संभव नहीं नहीं तो क्या मैं जानती नहीं कि यदि एक बार भी मैं पश्चाताप के दो शब्द कह दूँ तो तुमारे मन का सारा मलाल दूर हो जाए सारा क्रोध बह जाए पर जो चीज में महसूस नहीं करती उसे जूट बोलकर तुमारे सामने सुईकारा नहीं जाता एक जरा से जूट से मेरा सारा भविशे ज्योंकातियों सुरक्षत रह सकता है पर वो भी तो नहीं बोला जाता इस बार शिवानी ने शिशिर का हाथ अपनी दोनों हतेलियों में ले लिया और धीरे धीरे सहलाने लगी माल लो शीनू वो आज आकर तुम्हीं मांगने लगे तो तुम्हारा दायत्य तुम्हें किस ओड ले जाएगा ऐसी बात भी तुम्हारे मन में क्यों आती है अतुल अपनी सीमा जानता है जो उसका नहीं उसे पाने की लासा भी कभी नहीं करता अपने को कष्ट देना वो जानता है दूसरे के लिए कष्ट का कारण बनना उसका सुभाव नहीं और मेरे दायत्यों की बात उठाकर व्यर्थी क्यों अपने को नीचे किरा रहे हूँ, मेरे जीवन में तुमारा जो इस्थान है उसे कोई नहीं ले सकता, लेना तो दूर उस तक कोई पहुँच भी नहीं सकता, किसी के कितने ही निकट चली जाओं, चाहे शारीरिक संबंध भ पर मन की जिस उचाई पर तुम्हें बिठा रखा है, वहां कोई नहीं आ सकता, किसी से उसकी तुल्ना करने में भी तुमारा अपमान होता है, वो एक शण को रुकी, पर कभी नहीं सोचाता शिशिर्थ कि ये सब मुझे कहकर तुम्हें बतलाना पड़ेगा, और बात समाप करते करते जैसे वो फूट पड़ी, तभी दो सबल वाहों के कसाओ में उसकी सारी जड़ता, सारी ततरस्ता एक साती पिघल पड़ी, केवल आसू, हिचकियां, आसू, उतने ही भर्राय हुए स्वर में शिशिर्थ ने पूछा, शीनू, तुम मेरे जीवन की इतनी बड़ी आवशकता और इतनी बड़ी कमजोरी हो कि मैं तुम्हारे बिना रह भी नहीं सकता, और किसी भी रूप में तुम्हें जरासा शेयर भी नहीं कर सकता हूँ, और उसके आसू शिवानी की सारी में से छन कर उसके रूखे बिखरे बालों को भेगोने लगे, सुनैरी दूप मे पहली दो गुथी हुई छाया क्रतियां देर तक कसमसा कर सहरती कापती रही, मंत्रो चारण की ध्वनी इसने शिशिर का ध्यान आकरशित किया, गुटने तक धोती और ललाट पर चंदन पोते दो व्यक्ति हाफ हाफ कर मंत्र बोलते हुए चढ़े आ रहे थे, उसने शिवा अब लोट चलें, धूप की गर्मी और तेजी काफी बढ़ चली थी, अन्मने भाव से शिवानी उठी, दोनों एक शन के लिए मंदर के सामने रोके, फिर मंदर के पीछे की और वहाँ जाकर खड़े हो गए, जहां से धलान शुडू होती थी, दूर दूर तक फैले मैदान आपस में उलजी, गुती हुई पगडणिया, त्रिकोर, चौकोर, आकार के कटे खेत, शहर को चारों और से घेरती पहाडिया, नीचे रेंगते हुए छोटे-छोटे मनुशे, छोटे-छोटे घर, सभी कुछ बड़ा छोटा नजरा रहा था, हम लोग शायद काफी चोटा-चोटा लगने लगता है, है ना? शिवानी के आसूं से धुले मुक पर फैली हलकी सी मुस्कान, शिशुर को बड़ी प्यारी लगी, उसके कंदे पर बड़े प्यार से हाथ रखकर उसने कहा, चलो शीनू, अब गर्मी बढ़ चली है, फिर अभी कुन पर भी तो चल चारों और फैलती जा रही थी, दीरे दीरे दिरों लोटाए, शिवानी एक बार फिर मंदर के सामने ठिटकी, फिर आगे बढ़ती शिशिर के पीछे चली गई, उतरने के लिए शिशिर ने फिर पकड़न्डी पकड़ी, तो शिवानी बच्चों की तरह मचल उठी, नहीं अब हम पकड़न्डी से नहीं उतरेंगे, मानो शीनू, बड़ा सीधा सा पहाड है, एकदम धलान पर उतरा नहीं जाएगा, फिसल पड़ी, तो हड़ी पसली एक हो जाएगी, नहीं फिसलूँगी, फिर तुम तो हो साथ, पकड़ लेना, और वो जाड़ियों को हास से चीर बीच बीच में कटीली जाड़ियों में शीवानी का आचल उलच जाता, तो शिशिर बड़ी सावधानी से निकालते हुए कहता, तुमारी जिदकी भी हद है, सारी सारी फाड़ ली ना, जवाब में शीवानी केवल हस देती, नीचे उतरते उतरते शीवानी सचमुश ठक ग यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, अभी गरम पानी के कुंड में पैर डाल कर बैठ जाना, सारी थकान बिट जाएगी, और हाथ पकड़ कर एक जटके से उसने उसे खड़ा कर दिया, कुंड पर यो तो हमेशा ही भीड बनी रहती थी, कंदक के उन गरम सोतों की तासीर कुछ ऐसी पानी ने जैसे तैसे सीडिया चड़ी और जब तक वो कुंड के किनारे गई तब तक तो उसमें खड़े रहने की ताकत भी नहीं रह गई थी, लंबी बोजिल यात्रा करने के बाद दे जैसे एक दम निरजीव हो जाती है, वैसी हालत शिवानी की भी हो रही थी, सारी को ज तो पैर इस गर्मी के अभ्यस्त हो जाएंगे, शिवानी पैर हिला हिला कर पानी में लहरे उठा रही थी और लहरों के साथ ही जल में पढ़ते उनके प्रतिबिम्भ धिरक रहे थे, दीरे दीरे सारी ठकान मिटने लगी और दोनों की रग रग में उश्मा की लहर दोड़न कल फिर मिलेंगे, हिंदी की श्रिष्ट कहानिया सुनते रहने के लिए चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें, लाइक करें और शियर भी करें, धन्यवाद